आज के पहले क्लास की बात करते हैं, पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। आप पूरी तरह से तैयार होंगे, जमशेद हैं, राज हैं, सपना है, मनीष है। तो यहां पर आपके सामने एक ऐसा <coughs> आप यहां से देख सकते हैं, जैसे ए पॉजिटिव वाला किसको दे सकता है, ए प्लस और ए बी को। आपके पास सारी चीजें, आज की क्लास देखिए, सारी चीजें आपको क्लियर होती जाएंगी। ए माइनस वाला किसको दे सकता है, A minus, A plus, A B plus, A B minus को। आप हर चीज यहां से देख सकते हैं। पूछा है रक्त समूह कितने प्रकार के होते हैं, यहां देखकर बताएं। बी प्लस वाला बी प्लस और ए बी प्लस को दे सकता है। और अगर हम बी माइनस की बात करें तो B minus, B plus, A B minus, A B plus को दे सकता है। अगर हम ओ की बात करें, ओ की बात करें तो ओ प्लस वाला हमारा ब्लड किसको दे सकता है, ओ प्लस को दे सकता है, ए प्लस को, बी प्लस को, ए बी प्लस को। जबकि लास्ट है ओ माइनस, सबको दे सकता है, इसीलिए इसको सर्वदाता ब्लड ग्रुप कहते हैं। हमारे पास मुख्य रूप से कुल ब्लड कितने पाए जाते हैं? ओके, एक मिनट देखते हैं बस। हाँ चलिए, तो आइए लेकर चलते हैं। यहां पर टोटल चार ब्लड ग्रुप पाए जाते हैं, ए, बी, ए बी और ओ, ये चार ब्लड ग्रुप पाए जाते हैं, ठीक ना, ध्यान पे रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, which of the following blood group is considered universal donor. Universal donor आप किसको देंगे? यूनिवर्सल डोनर, डोनर की संज्ञा आप किसको देंगे? आइए बताइए, यूनिवर्सल डोनर की संज्ञा आप किसको देंगे? तो यहां पर देखिए, अभी आपने देखा था कि ओ माइनस ब्लड ग्रुप सभी को ब्लड दे रहा था, ए प्लस को भी ये दे रहा था, ए प्लस को भी, बी प्लस को भी, ए बी प्लस को भी और ए बी, ओ प्लस को भी। और किसको दे रहा था? ओ प्लस को भी दे रहा था, ठीक है। तो यहां पर हाँ ओ प्लस को भी, इधर किसको देना है? A minus, B minus, A B minus और ओ माइनस। तो ये सभी को ब्लड देता है, सभी को ब्लड देता है। तो यहां पर अगर यूनिवर्सल डोनर कहें तो डी, या आपको याद रखना हो तो ओ निगेटिव याद रखिएगा। किसको याद रखना होगा? ओ निगेटिव याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और इसका जवाब दीजिए कि क्या होने वाला है। The antigen for ABO and RH blood groups are presented on.
रखना है, यहां पर पूछा हुआ है कि ये सारे के सारे एंटीजन कहां पर मौजूद होते हैं, तो लाल रक्त कोशिकाओं पे मौजूद होते हैं, डब्ल्यूबीसी पे नहीं, आरबीसी पर मौजूद होते हैं। कहां पे मौजूद होते हैं? आरबीसी पर, ठीक ना, आरबीसी पर मौजूद होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पूछा है निम्नलिखित में से किस रक्त समूह को सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता कहते हैं? प्राप्तकर्ता यानी यूनिवर्सल रेसिपिएंट। अगर हम बात करें सर्वदाता की, तो अभी आपने देखा था सर्वदाता में आपका आ गया था ओ माइनस आया था, लेकिन याद रखिएगा ओ माइनस में एंटीजन कौन सा पाया जाता है, तो ओ माइनस में केवल कोई एंटीजन नहीं होता है, नो नो एंटीजन, किसी भी प्रकार का कोई एंटीजन नहीं होता है। एंटीबॉडी इसके पास सारे होते हैं। कौन कौन से एंटीबॉडी होते हैं? ए बी होता है, बी भी होता है। तो इसके पास एंटीबॉडी जो होते हैं वो सारे होते हैं, सारे मतलब ए भी होगा और बी भी होगा। जबकि अगर हम सर्वग्राही की बात करें तो हम ए बी को चुनते हैं या ए बी पॉजिटिव को चुनते हैं। ए बी को चुनते हैं या किसको चुनते हैं? ए बी पॉजिटिव को चुनते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा है what are the two blood, दो रक्त के परीक्षण कौन से होते हैं? देखिएगा आप जानते हैं कि ब्लड ग्रुप जो है, चार ब्लड ग्रुप आपके, आपको पता चल चुका है कि सर जी ए है, बी है, ए बी है और ओ है, ये चार ब्लड ग्रुप है। लेकिन अगर आर एच फैक्टर के आधार पर अगर हम कहें ना, तो ब्लड ग्रुप आपके पॉजिटिव भी होगा, निगेटिव भी होगा। एक पॉजिटिव होगा और दूसरा क्या होगा? निगेटिव, दो ही होगा। तो A positive, A negative, B positive, B negative, A B positive, A B negative. तो what are the two blood group test जो होंगे, तो ए बी भी कुछ होता ही नहीं है मेरे भाई, ए बी सी भी कुछ नहीं होता है। तो आपके पास क्या होगा? आर एन भी कुछ नहीं होता है, आपके पास केवल एक ऑप्शन बचा बी। तो बी जवाब दिया है गुड्डी ने, ट्रकर ने, अनुप्रिया, अमन ने, अंकुश ने, रिंकी ने, तो इसका सही जवाब बी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा है कि मानव के रक्त स्थानांतरण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? जब ए वाला बी वाले को ब्लड दे रहा है, बी वाला ए वाला बी वाले को ब्लड दे रहा है, लेकिन यह ब्लड दे नहीं सकता है, ब्लड क्लाटिंग हो जाएगी, व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी, तो ए वाला किसको दे सकता है? ए को, और किसको दे सकता है? ए बी को। तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एक व्यक्ति जब दूसरे व्यक्ति को ब्लड दे तो इसको ट्रांसफरिंग कहेंगे ना बाबा, ये गलत है। प्रोसेसिंग नहीं, ट्रांसफ्यूजन, ये आधान। आपने सुना होगा ब्लड, ब्लड को आधान किया जाता है, ब्लड डोनेशन, तो ये आधान की बात आती है। अगला है which is the rarest blood group. Rarest blood group कौन सा है? सबसे कम ऐसा ब्लड ग्रुप जो सबसे कम पाया जाता है, रेयरेस्ट ब्लड ग्रुप किसे कहते हैं? जल्दी से, हाँ ट्रांसफ्यूजन कहते हैं। यहां पर आपको बताना है रेयरेस्ट ब्लड ग्रुप किसे कहते हैं। ओ निगेटिव को कहते हैं। सबसे कम जो ब्लड ग्रुप हो वो ओ निगेटिव है, मात्र एक परसेंट है। कितना परसेंट है? मात्र एक परसेंट है, ठीक है। तो चलिए अगले, हाँ अगले क्वेश्चन की तरफ,
थोड़ा मोटा नहीं वो इस पे खोलो क्या?
कुछ वीडियोज के साथ। तो यहां पर क्या होगा, who discovered blood group, blood group की डिस्कवरी किसने की थी? तो यहां पर अगर ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी की बात आती है या आरएच फैक्टर के डिस्कवरी की बात आती है तो ध्यान दीजिएगा, आरएच फैक्टर या ब्लड ग्रुप की डिस्कवरी की बात आती है तो दोनों के बारे में याद रखिएगा, दोनों की डिस्कवरी किसने की थी? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। दोनों की डिस्कवरी किसने की थी? कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। कार्ल लैंडस्टीनर ने दोनों की डिस्कवरी की थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। RH group was discovered in, RH group was discovered in, बताइए आरएच ग्रुप की खोज किसके कब हुई थी? आरएच ग्रुप की खोज। और एक और बात आपको ध्यान पे रखना है, वो ये बात ध्यान पे रखना है, आपको ये बात ध्यान पे रखना है कि सबसे पहले एक बात बताता हूं कि जो आरएच ग्रुप है ना, वो उसके लिए खासियत यह है कि यह बंदर में खोजा गया था, रीसस बंदर में खोजा गया था। और रीसस मंकी में कहां खोजा गया था? अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में खोजा गया था। देखा जा रहा था कि भैया ब्लड देने के बाद भी व्यक्ति की मृत्यु हो जा रही है, तो उसके पीछे का रीजन नहीं पता चल रहा था कि क्यों मृत्यु हो रही है। तो ये देखा गया कि मृत्यु इसलिए हो रही है क्योंकि वहां पर एक और एंटीजन पाया जा रहा है, वो आरबीसी पर पाया जा रहा है। अब यहां पर देखिए पूछा है यदि किसी व्यक्ति का रक्त समूह ए है, किसी व्यक्ति का ब्लड ग्रुप क्या है, ए है, तो मौजूद एंटीबॉडी क्या होगा? अगर किसी व्यक्ति के पास ए ब्लड ग्रुप है तो उसका एंटीबॉडी क्या होगा? तो याद रखिएगा A blood group A antigen के कारण होता है, और ए में एंटीबॉडी जो होता है ना वो एंटी बी होता है, बी का एंटीबॉडी पाया जाएगा, और बी में ए का एंटीबॉडी होगा, ए बी में कोई एंटीबॉडी नहीं होगा, और ओ में दोनों एंटीबॉडी होंगी, ए भी होगी बी भी होगी। तो ओ में दोनों एंटीबॉडी होती है और ए बी में कोई नहीं होती है। ए में, ए में एंटी बी होता है, ए में क्या होता है एंटी बी, और बी में क्या होगा एंटी ए, बी में क्या होगा एंटी ए, रट जाइए, बी में क्या होगा एंटी ए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलिए। कह रहा है जिस व्यक्ति का रक्त प्रकार अज्ञात है, यदि किसी व्यक्ति का रक्त प्रकार अज्ञात है तो उसे कौन सा रक्त प्रकार चढ़ाया जा सकता है? जैसे मान लीजिए कि एक व्यक्ति है जिसका एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट हो गया और ये भाई साहब पड़े हुए हैं, एक्सीडेंट हो गया, ये पड़े हुए हैं, तो आप बताइए इन भाई साहब को कौन सा ब्लड ग्रुप चढ़ाया जा सकता है? अगर किसी का एक्सीडेंट दुर्घटना में कौन सा रक्त, हाँ तो जो सर्वदाता है तो वही चढ़ा सकते हैं, जो क्या होगा, सर्वदाता ब्लड ग्रुप होगा। तो सर्वदाता ब्लड ग्रुप कौन सा होगा, ओ निगेटिव। तो इसको कौन सा चढ़ाएंगे, ओ निगेटिव ब्लड ग्रुप। और ओ निगेटिव ये है, यानी ये ब्लड ग्रुप चढ़ाएंगे O negative, A B positive थोड़े चढ़ाएंगे, ये ए बी ओ निगेटिव चढ़ाएंगे ना, उल्टा कैसे कर रहे हैं। हाँ अच्छा, यहां देखिएगा, एबीओ प्रणाली के फिनोटाइप का निर्धारण करने में कौन किसके ऊपर डोमिनेंट है, आपसे पूछा गया है। O is dominant over A, B is dominant over A, O is recessive, A is dominant over O। अब इस सब में एक बात मैं आपको बताता हूं, देखिए एबीओ ब्लड ग्रुप की खासियत ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन आप शायद इसमें परेशान हो जाए। एबीओ ब्लड ग्रुप में ना मल्टीपल एलील पाए जाते हैं, तो ये बड़ी खतरनाक यहां पर पॉइंट बना है कि कभी भी दो ही एलील पाए जाते थे, इकलौता ऐसा कहा जाए कैरेक्टर है जिसमें मल्टीपल एलील है, वो एबीओ ब्लड ग्रुप है। तो इसमें ए और बी जो है ना समान डोमिनेंट है, लेकिन ओ रेसेसिव है। ओ क्या है आपका, रेसेसिव है। तो ओ रेसेसिव है तो ओ is recessive. अब ओ रेसेसिव है तो इसको कैसे कहेंगे, A is dominant over O. यहां पर O is dominant over A गलत है, B is dominant over A ये भी गलत है, ओ is recessive और A is dominant over O ये दोनों सही है, ये दोनों यहां पर सही है। लेकिन अगर आपको एक मानना है तो ओ को रेसेसिव मानिए, क्योंकि हमेशा ए ही डोमिनेंट तो नहीं होगा, बी भी हो सकता है, ए बी भी हो सकता है। तो ये थोड़ा कठिन आपको क्वेश्चन दिखा होगा, लेकिन ये इजी क्वेश्चन है। ये देखिए पूछा है कौन सा रक्त किस प्रकार का उत्तक है। अगर आपसे कोई पूछे कि रक्त किस प्रकार का उत्तक है तो आप क्या जवाब देंगे। अब रक्त किस प्रकार का उत्तक है, तो रक्त के बारे में तो आपने सुना होगा ना। अच्छा, ब्लड का पीएच क्या होता है, तो रक्त का पीएच आप जानते हैं कि 7.4 होता है। रक्त का पीएच क्या होता है, 7.4 होता है, सभी ने पढ़ा है। लेकिन उत्तक किस प्रकार का है, कनेक्टिव टिश्यू है यानी संयोजी उत्तक है, बोलिए है कि नहीं है। तो ये संयोजी उत्तक होता है। कैसा होता है, संयोजी उत्तक होता है। और रक्त का निर्माण कहां होता है, अस्थि मज्जा में। और कौन सी हड्डी के अंदर होगा भाई, तो सबसे बड़ी वाली हड्डी जिसका नाम क्या है, फीमर, तो फीमर के अंदर होगा। अब ये देखिए, which where do you find haemoglobin. Haemoglobin protein एक है, आप जानते होंगे, ग्लोबुलर प्रोटीन है, ये आपको दिख रहा है हीमोग्लोबिन प्रोटीन। तो वही पूछा है कि where do you find haemoglobin, haemoglobin आपको कहां मिलने वाला है।
पौधे की पत्ती में, अस्थि मज्जा में, पिट्यूटरी ग्रंथि में, मानव के रक्त में। कहां मिलने वाला है? सभी लोग जवाब दे भैया। अनुप्रिया, अंकुश, गुड्डी, बर्लिन और रुपेश से लेकर एकदम धुआंधार तरीके से कहां मिलने वाला है? तो ये मिलने वाला है मानव के रक्त में। कहां मिलने वाला है? मानव के रक्त में, ह्यूमन के ब्लड में। और आप जानते हैं कि हीमोग्लोबिन के बारे में बात करें अगर, तो हीमोग्लोबिन में आयरन पाया जाता है और साथ में ग्लोबिन प्रोटीन पाया जाता है, और यही हीमोग्लोबिन है जो ऑक्सीजन का परिवहन करता है। यही हीमोग्लोबिन है जो क्या करता है? ऑक्सीजन का परिवहन, कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन, हार्मोन का परिवहन, ये सब काम करता है। आयरन होता है बिल्कुल। अब यहां देखिएगा, which one is responsible for the red colour of human blood, पूछ रहा है इसमें से कौन ऐसा है जो रिस्पॉन्सिबल है मनुष्य के लाल ब्लड के लिए, रेड ब्लड ग्रुप के लिए। संदीप जी बताएं, सपना बताएं, गुड्डी बताएं, तो रेड ब्लड ग्रुप के लिए कौन जिम्मेदार है? प्लाज्मा, हीमोग्लोबिन, डब्ल्यूबीसी या हीमोसाइनिन, इसमें से क्या जिम्मेदार होगा? पंद्रहवें का बी जवाब दे रहे हैं प्रिया पांडे, बहुत बढ़िया। तो यहां पर हीमोग्लोबिन जो है ना, यही जब ऑक्सीजन से जुड़ता है तो इसको हम कहते हैं ऑक्सी हीमोग्लोबिन। क्या कहते हैं मेरे भाई? ऑक्सी हीमोग्लोबिन। और यही ऑक्सी हीमोग्लोबिन जो है ना, इसी के कारण ब्लड क्या होता है आपका? लाल होता है। तो ब्लड के लाल होने के पीछे आपका रीजन हीमोग्लोबिन है, और सभी ने सही जवाब दिया। अगला सवाल देखिएगा, पूछा है मानव शरीर में औसत रक्त दाब कितना है? मानव शरीर में औसत रक्त दाब देखिएगा, हृदय की दो अवस्था है, एक हृदय या तो पिचका हुआ होगा या फूला हुआ होगा। जब हृदय फूला हुआ होगा उस समय दाब कम होगा 80, लेकिन जब पिचका होगा उस समय ब्लड पूरे रुधिर वाहिनियों में बह रहा होगा, उस समय दाब होगा 120। तो मनुष्य के पास सिस्टोलिक प्रेशर 120 का है, डायस्टोलिक 80 का है, यानी यहां पर प्रेशर कितने का है? 120/80 का। तो कितने का प्रेशर है? 120/80 का है। इसमें से सिस्टोलिक कितना है? 120/80 में से 120 सिस्टोलिक है और 80 क्या है? डायस्टोलिक है। बोलिए समझ में आया कि नहीं? यूनिट क्या होता है? एमएमएचजी होता है। अगले क्वेश्चन पे पूछा है दिए गए कार्यों में से कौन सा कार्य रक्त के द्वारा किया जाता है? इसमें से कौन सा कार्य है जो रक्त के द्वारा किया जाता है? उत्सर्जन में मदद करता है, पाचन में मदद करता है, तरलता का रख रखाव करता है, शरीर के सभी भागों में ऑक्सीजन का परिवहन करता है। मैं बताऊं आपको, ये सारे रक्त के कार्य हैं। ये भी रक्त का कार्य है, ये भी रक्त का कार्य है, ये भी, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? ऑक्सीजन का परिवहन। तो सबसे महत्वपूर्ण ऑक्सीजन का परिवहन है। तो क्लियर समझ में आया? आइए चलिए अगला पूछा है in which of the following, क्या पूछा है, in which of the given organism haemoglobin is dissolve in protoplasm. कह रहा है इसमें से कौन सा ऐसा जीव है जिसका, जिसमें हीमोग्लोबिन जो है प्रोटोप्लाज्म में घुला हुआ है, प्रोटोप्लाज्म में। फिश है, टाइगर है, फ्रॉग है, अर्थवॉर्म है। तो इसका सही जवाब आप शायद ना बता पाए, लेकिन मैं बता देता हूं, केचुआ। केचुआ है और केचुआ के बारे में हम जानते हैं, हम लोग एनिलीडा परिवार का ये जीव है और केचुआ बाइसेक्सुअल है, यानी एक तरह से देखा जाए मेल और फीमेल दोनों आर्गन इस पे प्रेजेंट होते हैं। और केचुआ के बारे में आपको याद रखिएगा, एन्युलर रिंग पाई जाती है, गोल गोल रचना पाई जाती है। ये टेरेस्ट्रियल है, स्थल पर पाया जाता है। टेरेस्ट्रियल का मतलब स्थल पर पाया जाता है, ठीक है। कहां पाया जाता है? स्थल पर पाया जाता है। तो आपने देखा, अब चलिए ये आरबीसी है, आरबीसी को आपने देखा होगा, ठीक ना। चलिए ये देखिए, ये आपके पास हीमोग्लोबिन की संरचना है और जो हीमोग्लोबिन की संरचना होती है ये ब्लड में पाई जाती है और इसी के पास अलग-अलग भाग है, alpha one, alpha two, beta one, beta two, ठीक है। ये सारी संरचनाएं यहां पर पाई जाती है। पूछा है blood pressure is mainly measured in Hg, what does Hg refers to. Blood pressure को हम किस में मापते हैं? तो आप कहेंगे सर जी ब्लड प्रेशर, हमारा ब्लड प्रेशर तो कुछ गलत काम देखकर कोई बच्चा लापरवाही कर रहा हो इसी पर इधर उधर फालतू के कमेंट पे ही आ जाता है। तो एचजी का मतलब क्या होता है? मरकरी। और हाइग्रोमीटर से तो आर्द्रता नापल जाला हो, तो हाइग्रोमीटर से क्या नापल जाए? आर्द्रता ना। अब देखो यहां पर एचजी मतलब क्या है? मरकरी। मरकरी एक द्रव धातु है, डी ऑप्शन है, सही जवाब है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। पूछा है when a person gets older his blood pressure generally. अब जब कोई व्यक्ति बूढ़ा हो जाता है, उम्र ज्यादा हो जाती है, बूढ़ा हो जाता है, उस समय ब्लड ग्रुप का हुई हो, बताओ जा का हुई ब्लड ग्रुप। तो जब कोई व्यक्ति बूढ़ा हो जाता है तो उसका ब्लड ग्रुप क्या हो जाता, ब्लड प्रेशर क्या हो जाता है? तो उसका सामान्य ब्लड प्रेशर जो है ना, सामान्य ब्लड प्रेशर वो 120/80 से बढ़ जाता है। 120/80 से क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। तो किसी भी व्यक्ति का सामान्य ब्लड प्रेशर 120/80 से बूढ़ा होने पर बढ़ जाता है। बूढ़ा होने पर क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। अगला सवाल है, ठीक है, अगला सवाल देखिएगा। हाँ, पूछा है रक्तचाप मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? रक्तचाप मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? जब भी हमको ब्लड प्रेशर नापना हो तो हम किस उपकरण का उपयोग करेंगे?
अच्छा, बूढ़े लोग गुस्से में इसीलिए ज्यादा रहते हैं, देखो एक और बता रहा है। हाँ, तो यहाँ पे देखिएगा, जब भी रक्तदाब मापना हो तो उसके लिए हम लोग सेलिनोमीटर से तो आप लवणता मापते हैं, लवणता मापते हैं ना हो, और यहां पर आप जान रहे हैं कि बैरोमीटर से दाब मापते हैं, और स्फिग्नोमैनोमीटर से हम लोग क्या नापते हैं, हम लोग ब्लड प्रेशर नापते हैं स्फिग्नोमैनोमीटर से, है ना, स्फिग्नोमैनोमीटर से। चलिए अगला चलते हैं। आप देख रहे हैं हाँ कि क्या होता है, आप इसको प्रेशर देते हैं जिससे ब्लड वेसल्स पर प्रेशर हो जाता है, और यहाँ पर मरकरी जो है आपका ऊपर और नीचे जहां दो जगह रुकता है, एक 120 पे रुकता है वो आपका सिस्टोलिक होता है, एक 80 पे रुकता है, इसी को हम लोग डायस्टोलिक कहते हैं। इसके वजह से जो सबसे बड़ी बीमारी है वो हाइपरटेंशन है, ये सारी बीमारियां होती है। मानव शरीर में रक्तचाप होता है, बताइए मानव शरीर में जो रक्तचाप है वो कितना होगा? हाँ जल्दी से जवाब दीजिएगा, मानव शरीर में रक्तदाब कितना होने वाला है? मानव शरीर में रक्तदाब कितना होगा? देखिएगा मानव शरीर में रक्तदाब कितना होगा, देखिएगा इसमें से लोगों को लगेगा कि लेसर देन एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ना बाबा ना, ग्रेटर देन होगा, ये सेम होगा, जितना वायुमंडल का दाब होता है उतना ही मानव के पास भी प्रेशर होता है। पूछा है दिए गए रक्त समूह में से, ये तो आप बता देंगे, सर्वदाता कौन सा है ये तो आप बता दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, तो बता ही दिए हैं, ठीक है, ये वाला। अब देखिएगा यहां पर दो सवाल बनता है, एक सवाल बनता है रुधिर परिसंचरण तंत्र का, और जब सवाल बने ना कि रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज किसने की थी, तो रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज जो की थी वो किसने की थी, तो वो की थी विलियम हार्वे ने, विलियम हार्वे ने। लेकिन जब हम कहें कि भैया ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी, तो लैंडस्टीनर ने। तो ब्लड ग्रुप किसने खोजा था, लैंडस्टीनर ने। और लुइस पास्चर ने किसकी खोज की थी, किण्वन की। लुइस पास्चर ने पैथोलॉजी के बारे में बताया है, सबसे ज्यादा पैथोलॉजी से जुड़ी हुई खोजें लुइस पास्चर की है। तो इसका सही जवाब क्या होने वाला है, लैंडस्टीनर होने वाला है। अगला सवाल देखिएगा, पूछा है R H factor derives its name from which of the given option. Factor, R H factor का नाम किस विकल्प से, किस जीव से लिया गया है? आर एच फैक्टर किस जीव से लिया गया? ये देखिएगा, लोग कहते हैं कि आरबीसी का आकार कैसा होता है, तो गोलाकार भी है और बीच में कैसा है, तो आप देख रहे हैं एक गड्ढा जो दिख रहा है ना, इसको हम क्या कहते हैं, बाई कॉनकेव है, द्वि अवतल आकार की है। तो आरबीसी कैसी है, बाई कॉनकेव, द्वि अवतल आकार की। तो आरबीसी आपकी द्वि अवतल आकार की भी होती है। और इसमें एक देखो, एक बानर लिखा है और एक बंदर लिखा है, देख रहे हैं यहाँ पे दोनों में, हाँ हाँ तो बिल्कुल ये तो आप जान रहे हैं, और इसका नाता आप लोगों से ज्यादा है, है कि नहीं? चलिए अगला सवाल देखिएगा, in which part of our body, हाँ कह रहा आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? देखिएगा अस्थि मज्जा दो प्रकार के होते हैं। अस्थि मज्जा एक येलो होता है, येलो बोन मैरो में आपका डब्ल्यूबीसी बनता है। क्या बनता है भाई? डब्ल्यूबीसी। और रेड बोन मैरो में क्या बनता है? तो रेड बोन मैरो में आपका बनता है आरबीसी। तो आरबीसी पूछा है तो क्या जवाब दे दोगे? अस्थि मज्जा में। देख रहे हैं, और यही ब्लड है, ये ब्लड वेसल्स के अंदर देखिए कितनी रफ्तार से आरबीसी ऑक्सीजन को लेकर एक अंग से दूसरे अंग तक जा रही है। पूछा है the excess of white corpuscles in the blood is called, अगर श्वेत कणिकाओं की अधिकता को क्या कहते हैं? एनॉक्सिया, सेप्टिसीमिया, ल्यूकीमिया या एनीमिया। एनीमिया में तो कमी होगी, एनीमिया में आप क्या लेंगे? कमी। यहां पर बताइए क्या आप देंगे, क्या जवाब होगा? हमेशा यहां पर क्या चुनेंगे? तो देखिएगा एनीमिया का मतलब आप जानते हैं ब्लड की कमी। एनीमिया का ब्लड की कमी के कारण बहुत सारे हो सकते हैं। ब्लड की कमी का कारण क्या हो सकता है? आप जानते हैं कैल्शियम, ठीक है, कैल्शियम हो गया, कैल्शियम की कमी हो गई, कैल्शियम नहीं, यहां पर आप ले सकते हैं आयरन की कमी, सॉरी कैल्शियम की कमी नहीं, आयरन की कमी, आप आरबीसी की कमी, आप हीमोग्लोबिन की कमी, सबकी कमी जो है एनीमिया का कारण है। लेकिन यहां पर ल्यूकीमिया जो होता है ना, ये ब्लड कैंसर होता है। तो यहां पर सही जवाब आपका क्या बनने वाला है? ल्यूकीमिया। इसी को हम लोग ब्लड कैंसर के नाम से जानते हैं, ब्लड कैंसर, ठीक है। चलिए यहां पर पूछा है मानव शरीर में डब्ल्यूबीसी का व्यास कितना होता है। आप डब्ल्यूबीसी का व्यास न बता पाए तो भी ध्यान दीजिएगा, आपको ये याद रखिएगा कि डब्ल्यूबीसी कितने प्रकार के, दो प्रकार के, एक कणिका युक्त, जो कणिका युक्त आरबीसी होते हैं ना, ये ग्रेन्युलोसाइट, ये कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। इनके नाम ध्यान पे रखिएगा, बेंज याद रखिएगा, बेंज या बेन, बी से होता है बेसोफिल, कहीं चोट लग जाती है फूल जाता है, वो इसी के कारण होता है। स्नोफिल, नाक चौड़े होते हैं कुछ लोगों के, इसी के कारण उनको छींक ज्यादा आती है, स्नोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स, ये भी बीमारियों में इन्फेक्शन से लड़ता है। एक होता है अकणिका युक्त, तो जो अकणिका युक्त है ना वो दो होते हैं। अकणिका युक्त कौन कौन से होते हैं अकणिका युक्त? तो ये होते हैं लिम्फोसाइट लिम्फोसाइट और आपका मोनोसाइट। तो लिम्फोसाइट और मोनोसाइट होते हैं, यहां पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। यहां पर सही जवाब आपका ये होगा। चलिए, अच्छा आरबीसी डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस, आरबीसी के पास तो न्यूक्लियस नहीं है, लेकिन डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस अलग अलग तरह के, देखिएगा डब्ल्यूबीसी के न्यूक्लियस कैसे हैं, हम्म, ये मूव क्यों नहीं कर रहा है। चलिए डब्ल्यूबीसी के देख, कहीं किडनी शेप का है, कहीं मल्टी लोब न्यूक्लियस है, ये मल्टी लोब, ये किडनी शेप का है, मल्टी मल्टी लोब है, ये बाई लोब न्यूक्लियस है, ये इसी में पाए जाते हैं। यहां पर आपसे पूछा हुआ है कि which of the which of the given antibodies are formed in blood plasma. Blood plasma में किस प्रकार का एंटीबॉडी का निर्माण होता है? ब्लड प्लाज्मा में कोरोना के समय प्लाज्मा डोनेट हो रहा था, याद आ रहा है? कोरोना के समय प्लाज्मा का डोनेशन चल रहा था, कोरोना के समय प्लाज्मा डोनर बन रहे थे। क्यों प्लाज्मा डोनेट कर रहे थे? कहा जा रहा था जिसको कोरोना हुआ है वो प्लाज्मा डोनेट करे। तो क्यों? क्योंकि उनके पास लिम्फोसाइट है और यही किसका निर्माण करेगा? बीमारी से लड़ने वाला एंटीबॉडी का। यही बीमारी से लड़ने वाला एंटीबॉडी का निर्माण करेगा और वही एंटीबॉडी, अब देखिएगा वही एंटीबॉडी क्या होगा, पूरी तरह से देखा जाए तो बीमारियों को क्या कर देगा, बीमारियों को मार देता है, खत्म कर देता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा है दिए गए दिए गए में से कौन सा संक्रमण से बचाव का कार्य करता है? तो संक्रमण से बचाव का कार्य अगर विटामिन में पूछा जाए तो विटामिन सी बताइएगा, विटामिन सी संक्रमण से बचाव करता है, लेकिन इसमें कौन करता है ये आप बताइए। तो संक्रमण से बचाव का कार्य विटामिन सी करेगा, लेकिन इसमें कौन करता है तो ध्यान दीजिएगा, इसमें करने वाला डब्ल्यूबीसी है। डब्ल्यूबीसी सैनिक है, डब्ल्यूबीसी आपको रोग से रक्षा करता है, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, मानव के रक्त का पीएच कितना है? मैंने आपसे कहा था रक्त हो या आंसू हो, रक्त हो या आंसू हो, पीएच होगा समान। खून के आंसू दोनों के पीएच समान होंगे और कितने होंगे? 7.4। कितने होंगे? 7.4। पूछा है कि गैर दानेदार नॉन ग्रेन्युलर, अभी पढ़ाए थे तो देखिएगा ग्रेन्युलर पूछे तो बेंज और बेसोफिल, इस्नोफिल, न्यूट्रोफिल्स, और अदानेदार पूछे तो एमएलए याद रखिएगा, एमएलए मतलब विधायक, विधायक को जानते हैं ना आप लोग, monocyte lymphocyte, monocyte lymphocyte, monocyte lymphocyte, यहां पे एमएलए याद रखिएगा, एमएलए। ए ग्रेन्युलोसाइट का मतलब होता है अकणिका युक्त, ए ग्रेन्युलोसाइट अकणिका युक्त, ये दो तरह का है, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट।
कह रहा है ये बड़ा अच्छा लगेगा आपको ये जान के, देखिएगा क्या है सवाल, अभी तक बना तो नहीं है लेकिन बनेगा। अब बहुत अच्छा सवाल है क्योंकि अमीबा से जुड़ा हुआ सवाल, अमीबा भी ऐसे ही भोजन करता है। श्वेत रक्त कोशिकाएं बैक्टीरिया को एक प्रक्रिया से निगलती है, खाती हैं, और उसको हम क्या कहते हैं? फाइगोसाइटो, फैगोसाइटोसिस। क्या कहते हैं उसको? फैगोसाइटोसिस, फैगोसाइटोसिस बोलते हैं। और देखिएगा अब थोड़ा हृदय से जुड़ा हुआ चैप्टर है, ये किसका दिल है? चलिए पूछा है the nearest organ to which the heart supplies oxygenated blood is. आपको याद रखना है कि जिसके, जब कहते हैं कि जब आग लगी हो सीने में तभी मजा है जीने में, और जब इस दिल में आपके लिए एक नौकरी का सपना हो और घर वालों के लिए एक भरोसा और विश्वास हो, तो जाहिर सी बात है लोग कहते हैं कि असंभव है, हर असंभव संभव हो सकता है जब आप चाह दें। निकटतम अंग जिसे ऑक्सीजन युक्त रक्त की आपूर्ति करता है, ऑक्सीजन युक्त रक्त की आपूर्ति कौन सा होगा? स्टमक होगा, हार्ट इटसेल्फ, इंटेस्टाइन या लंग। नियरेस्ट आर्गन, हार्ट सबसे पहले ब्लड की सप्लाई किस अंग को करेगा? लंग को करेगा, इंटेस्टाइन को करेगा, स्टमक को करेगा, हार्ट खुद करेगा। इसमें से क्या होगा? ये मेरा दिल है, हाँ, किसको चुनेंगे? जल्दी से इस सवाल का जवाब दीजिएगा, क्या बनेगा इस सवाल का सही जवाब बताइए, कौन जवाब देगा इस सवाल का? देखिएगा एक आर्टरी का नाम याद रखिएगा, ये छोटी छोटी आर्टरी आप देख पा रहे होंगे, यहां पर छोटी आर्टरी है, यहां पर छोटी आर्टरी है, ये आर्टरी को कोरोनरी आर्टरी कहते हैं। क्या कहते हैं? Coronary artery. और यही कोरोनरी धमनी जो है ना, आर्टरी जो है, यही क्या करती है? ब्लड को खुद हृदय के पास पहुंचाती है और हृदय के पास पहुंचाती है। चलिए अगला पॉइंट है सामान्य स्वस्थ, अब लिखा है एक सामान्य स्वस्थ वयस्क मानव में सामान्य डायस्टोलिक रक्तदाब क्या होता है। इसके लिए हमने आपको दिखाया था डायस्टोलिक का केस क्या होता है, जब हृदय, जब आपका दिल फूल जाए तो डायस्टोलिक होता है। ऐसे जब फूल गया था डायस्टोलिक, और सिस्टोलिक में पिचक गया था, तो डायस्टोलिक में सिस्टोलिक और डायस्टोलिक, सॉरी सिस्टोलिक में 120/80, ये सिस्टोलिक है और ये डायस्टोलिक है, डायस्टोलिक में 80, डायस्टोलिक में क्या होगा 80। यहां पर पूछा एक रक्त का विकार जहां हीमोग्लोबिन खराब होता है, इसमें से कौन सा ऐसा है जिसमें हीमोग्लोबिन खराब होता है? Sickle cell anaemia, haemolysis, alopecia या हेट्रोक्रोमिया। देखिए सिकिल सेल एनीमिया के बारे में एक बात बताता हूं, इसमें आपको याद रखना है कि हीमोग्लोबिन खराब होता है, ये आरबीसी है। सिकिल सेल एनीमिया में आरबीसी आपकी हंसिया के आकार की हो जाती है। हंसिया देखे हैं, धान वान काटे हैं, सीजन चल रहा है, हंसिया आकार की हो जाती है। सिकिल सेल एनीमिया क्या है? हंसिया आकार की है, हंसिया आकार की।
अगला सवाल है, which of the following two word item mean the same thing. कह रहा है कौन सा ऐसा शब्द है जिसका एक ही मतलब है। निम्नलिखित में से किस दो शब्द का मतलब एक ही है? दो शब्द का मतलब एक ही है। देखिएगा रक्त का कैंसर, ब्लड कैंसर का मतलब हीमोफीलिया होता है कि ल्यूकीमिया होता है? ये तो गलत हो गया ना। अच्छा ये वाला सही है, पेसमेकर को एसए नोड कहते हैं, बी वाला सही है। अच्छा जब बी सही है तो ये हृदय है और इसी में यहां पर पेसमेकर पाया जाता है। पेसमेकर का नाम सुने हैं, दिल के अंदर दिल, तो ये दम दिल वाला है। और ये राइट आर्ट्रियम जो होता है ना, इसी को ज्यादा दिल वाला समझिएगा, राइट एट्रियम, इसी में एसए नोड है, इसी में एवी नोड है, इसी में एसए नोड भी है, इसी में एवी नोड भी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पूछा है वयस्क मनुष्यों में रक्त में सीसा, पूछा है इन एडल्ट ह्यूमन, हाँ पूछा है dash of lead are less in the blood is considered to be normal. अब ये क्वेश्चन आपके लेवल का कठिन जवाब है, इस क्वेश्चन को आप छोड़ सकते हैं, ठीक ना, इस क्वेश्चन को रहने दीजिएगा। वैसे इसका आंसर 10 म्यूग्राम पर डेसीलीटर होता है, ठीक ना, ये कठिन है, इसके बारे में कोई मतलब नहीं है। ये जवाब देखिएगा, यहां पर पूछा है, अब इस क्वेश्चन में ध्यान से देखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्यों हुआ, क्योंकि इसने डिफरेंस पूछा, और डिफरेंस किसके बीच में पूछा, 120/80 के बीच में। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस किस कितने का होगा, 40 एम एम एच जी का होगा। सिस्टोलिक ऊपर है, डायस्टोलिक नीचे है, दोनों के बीच का अंतर देखेंगे तो ये होगा। आप इसमें से कोई ना लगाइएगा, वैसे इसने आंसर में नहीं फंसाया, अगर आंसर में 120 140 दे देता तो आप सिस्टोलिक डायस्टोलिक देखकर आप यहां पर आंसर लगा देते। जब भी आपसे गैर, हाँ ये वाला क्वेश्चन याद रखिएगा, अकणिका युक्त पूछेगा तो क्या जवाब दोगे, अकणिका युक्त पूछेगा तो याद रखिएगा दो होते हैं, लिम्फोसाइट और मोनोसाइट। अब ये एक बार और आया था तो इसको क्लियर कर देता हूं, मोनोसाइट और लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट दो हैं, T lymphocyte, B lymphocyte, T lymphocyte और बी लिम्फोसाइट। यहां देखिएगा पूछा है श्वेत रक्त कोशिकाएं, ये कुछ क्वेश्चन जो है रिपीट हो रहा है, ये भी रिपीट हो गया। बैक्टीरिया को खाने वाले को हम क्या बोलते हैं, फैगोसाइटोसिस बोलते हैं। लेकिन इसके जगह पर हम आपको एक दूसरा सवाल पूछ देते हैं, आप बताइएगा सबसे पहले अशुद्ध रक्त कहां आता है, सबसे पहले हृदय में अशुद्ध रक्त कहां आता है, हृदय में अशुद्ध रक्त कहां आएगा सबसे पहले? ऑप्शन है राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम, दो ऑप्शन है, बताइए दाया अलिंद या बाया अलिंद। सबसे पहले अशुद्ध रक्त कहां आएगा, सबसे पहले आपका इंप्योर ब्लड कहां आएगा बताइए, राइट एट्रियम या लेफ्ट एट्रियम? तो यहां पर right atrium is the correct option होगा इस क्वेश्चन का, और इसका तो सही जवाब फैगोसाइटोसिस, ठीक है। एक क्वेश्चन और देखिएगा, पूछा हुआ है ठीक है। Nearest organ to which of the heart supplied, ये तो आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं इसमें जो वापस आ गए हैं, ठीक है। तो इसके जगह पे हम आपको एक और सवाल पूछ रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। एक आपके हृदय के अंदर एक, हृदय के बारे में बात करूं तो हृदय में एक आपके पास आप जानते हैं इधर बाया अलिंद है, इधर बाया अलिंद है, इधर बाया निलय है। तो यहां पे आपके ट्राइकस्पिड वाल्व होते हैं, यहां पे क्या होते हैं, ट्राइकस्पिड वाल्व होते हैं। और आपके फेफड़े के बारे में याद रखिएगा, दो फेफड़ा है, दाहिना फेफड़ा बड़ा होता है, बायां फेफड़ा छोटा होता है। कोई पूछे कि कौन सा फेफड़ा छोटा होता है तो लेफ्ट फेफड़ा छोटा होता है, राइट फेफड़ा क्या होता है, बड़ा। क्यों? क्योंकि यहीं पर दिल रहता है, बाएं फेफड़े में दिल रहता है, मीडियास्टिनम रीजन में बाएं फेफड़े में क्या होता है, दिल होता है। और ये सवाल पूछा है, जब कोई डॉक्टर आपकी नाड़ी को रिकॉर्ड कर रहा होता है तो आपके कलाई पर दबाव डाल रहा होता है, तो बताइए वो कलाई पर किस पर दबाव डाल रहा है? आप ब्लड प्रेशर देखते हैं ना, ब्लड प्रेशर निकाल नापते हैं तो आप 120/80 किसका नापते हैं? धमनी का, सिरा का, केशिका का, कि किसका नापते हैं? तो यहाँ पे धमनी, ये इसको धमनिका कहते हैं, धमनिका हो जाएगा, सी ऑप्शन, धमनी का नापते हैं। अच्छा, धमनी की वाल चौड़ी होती है, धमनी की वाल कैसी होती है, थिक होती है, तो धमनी की वाल थिक होती है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला सवाल आपके सामने पूछा हुआ है कि एंजीनिया पेक्टोरिस, एंजीनिया पेक्टोरिस किसके कारण होता है? अब ये सवाल जो आया है इसमें देखिएगा, इसमें एक खेल है। इस सवाल में क्या है, एंजीनिया पेक्टोरिस से जुड़ा हुआ सवाल का मतलब क्या है कि जब चेस्ट में, जब छाती में दर्द तो हो, क्या होता है आपका चेस्ट में, यानी हार्ट की बात कर रहा हूं, और हृदय में एकाएक दर्द होता है, chest pain due to inadequate supply of oxygen of the heart muscle. हृदय की मांसपेशियों में ऑक्सीजन की जब आपूर्ति के कारण आपूर्ति कम हो जाए तो लोग सीने में दर्द हो जाता है, और जब सीने में दर्द होता है तो लोग सोचते हैं हार्ट अटैक आ गया। ये हार्ट अटैक नहीं है, इसमें ऑक्सीजन की आपूर्ति कम हो गई है, इस वजह से ये मामला आया है। यहां पर फैट का डिकम्पोजिशन हो गया है, फैट का डिकम्पोजिशन हो गया, ठीक है ना। किसका डिकम्पोजिशन हो गया, फैट का। तो फिर पूछा है डब्ल्यूबीसी का कार्य क्या है, डब्ल्यूबीसी। अच्छा, डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम होता है ल्यूकोसाइट। डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम क्या होता है, ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट। और डब्ल्यूबीसी के बारे में याद रखिएगा, मैंने आपसे फिर कहा है कि डब्ल्यूबीसी की संख्या कम होती है, प्लेटलेट से भी कम होगी, आरबीसी से भी कम होगी। और डब्ल्यूबीसी पांच होते हैं, कौन कौन से, basophil, eosinophil, neutrophils, lymphocyte, monocyte, lymphocyte, monocyte. तो डब्ल्यूबीसी का इसमें कार्य क्या है, गर्मी वितरित एंजाइम की रक्षा, बैक्टीरिया को नष्ट करेंगे, ये बैक्टीरिया को ढूंढ ढूंढ के गोली मारेंगे, ये बीमारियों से रक्षा करते हैं।
बीमारियों से रक्षा करते हैं। अच्छा, ये बार बार एक ग्रेन, दो बार एक ग्रेन्युलोसाइट आया है, मैं आपको ग्रेन्युलोसाइट बता दे रहा हूं। अगर आप एक ग्रेन्युलोसाइट जान रहे हैं तो मैं आपको ग्रेन्युलोसाइट एक बार बता रहा हूं, फिर से सुनिएगा ध्यान से। ग्रेन्युलोसाइट जो होते हैं ना, ये बेंज होते हैं। बेंज का मतलब जानते हैं। अब देखो स्नोफिल के बारे में ध्यान दीजिएगा। स्नोफिल, जब कोई एलर्जी होती है ना, किसी व्यक्ति को एलर्जी हो जाती है, तो एलर्जी हो जाती है तो छींक आती है, तो स्नोफिल उस समय एक्टिवेट होते हैं। बेसोफिल, कहीं पर एकाएक जा रहे थे, गांव में घर छोटा है तो क्या होता है, सिर पर चोट लग गई, यहां पर घर का दरवाजा छोटा है तो ओइडिमा का कंडीशन हो गया, फूल गया। न्यूट्रोफिल्स बैक्टीरिया को इनगल्फ करेगा, खाएगा, मारेगा, ठीक है। तो आखिरी के तीन सवाल पूछा है, लिम्फ नोड का मुख्य काम क्या है? लिम्फ नोड का बताइए, लिम्फ नोड का मुख्य काम क्या है? इसमें से क्या जवाब देंगे लिम्फ नोड के मुख्य कार्य के जगह पे? देखिएगा लिम्फ नोड के बारे में बता दूं तो लिम्फ नोड क्या करता है ना, लिम्फ नोड हमारे पास यहां है, यहां है, यहां है, यहां है। लिम्फ नोड बहुत छोटे छोटे होते हैं, ये यहीं पर लेकर जाते हैं बुला के। जैसे मान लीजिए शरीर में इन्फेक्शन आया तो आएंगे अपने, कहेंगे अरे भाई कहाँ आ गए, इन्फेक्शन मतलब बाहरी जीव आपके ब्लड में पहुंच गया। अब ब्लड में इन्फेक्शन पहुंच गया तो जाएगा डब्ल्यूबीसी पूछेगा, ऐसे देखेगा तुम कहां से आए हो, तो कहेगा यार मैं बाहर घूम रहा था। तो कहेगा अच्छा तुम टीबी के इन, माने बीमारी पूछ रहे थे, टीबी वाला है कि कोरोना का है कि टाइफाइड का है कि मलेरिया का है, ये अलग अलग जीव आते ही कह रहे अब तुम कौन आ गए। पता चला ये अलग जीव है, लेकर गया और मारने के लिए लिम्फ नोड में मारने गया, खुदे मर गया, तो इंसान बीमार पड़ जाएगा। अगर उसको मार दिया पटक के तो इंसान स्वस्थ रहेगा, लेकिन लिम्फ नोड में युद्ध होता है, यहीं पर मारा जाता है इन्फेक्शन को। अगर मार दिए तो स्वस्थ हो, अगर खुद मर गए इसका मतलब है कि आपका इम्यून सिस्टम अब और तेजी के साथ एक्टिवेट हो जाएगा कि भैया मारने वाला था कौन, उसको पकड़ो, खोजो और उसके बाद उसको मारो। यहां पर पूछा है कि यदि किसी पुरुष की तिल्ली निकाल दी जाए तो क्या होगा? अगर किसी पुरुष की तिल्ली स्प्लीन निकाल दी जाए तो क्या होगा? हाँ, स्प्लीन निकाल दी जाए तो क्या होगा? क्या हो गया भाई, क्या हो गया, कहें इतना? हाँ देखिएगा, पूछा है स्प्लीन। अब स्प्लीन का दो काम है। स्प्लीन का एक काम है कि यहां पर आरबीसी को दफन, आरबीसी का दफन किया जाता है, और दूसरा भी स्प्लीन का काम है। वो स्प्लीन का काम क्या है? Antibody production will be decreased, removal of dead RBC will not take place. तो एक मेन काम यही है कि आरबीसी को कहां हटाया जाएगा, ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, पूछा है रक्त का थक्का जमने से रोकने के लिए, मान लीजिए रक्त का थक्का जमने से रोकने के लिए किस प्रोटीन का उपयोग किया जाता है? रक्त का थक्का जमने से रोकने के लिए किस प्रोटीन का उपयोग करते हैं? तो रक्त का दब, हाँ इसमें से एक बता दो किसका, फाइब्रिनोजन जो होता है ना, तो फाइब्रिनोजन तो ये ब्लड क्लाट कराता है, ये कराता है, रोकता नहीं है। रोकने वाला हिपैरिन है, हिपैरिन रोकता है। तो थक्का जमाने से कौन रोकता है? हिपैरिन रोकता है। तो ये पचासवां क्वेश्चन है, आज पचास क्वेश्चन की श्रृंखला थी, आपने इतना सहयोग दिया इसके लिए बहुत सारा धन्यवाद आप सभी को। लगातार हम लोग आज हार्ट और ब्लड लेकर आए थे, अगले दिन अगला सेगमेंट होगा। आप लोगों की डिमांड है न्यूमेरिकल की क्लास की, तो न्यूमेरिकल की क्लास आपकी थर्सडे को होने वाली है, बृहस्पतिवार को होने वाली है थर्सडे को। तो थर्सडे को याद रखिएगा आपके न्यूमेरिकल की क्लास होगी, ठीक है। और हाँ, जिन लोगों ने न्यूमेरिकल की क्लास की डिमांड की थी, और हमारी कोशिश होगी कि सारे न्यूमेरिकल आपको इजी तरीके से, आसान तरीके से कराए जाए, बेहतर तरीके से कराए जाए। आज की क्लास में आप लोग को मजा आया हो, बहुत सारा धन्यवाद। याद रखिएगा कि ये सेशन आपके लिए है और पूरी एनर्जी के साथ आपको जुड़ना है। और अगर आप MD Classes पर नए हैं तो MD Classes का क्या ज्वाइन कर लेंगे, आप ऑफिशियल एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेंगे, जहां पे नाम नंबर से रजिस्टर करने के उपरांत आप पेड कोर्सेज में जाकर कोई अपना पसंदीदा पेड कोर्स ले सकते हैं, फ्री वीकली टेस्ट ले सकते हैं। आज शनिवार है, कल संडे है, कल आपका फ्री टेस्ट आने वाला है, तो संडे को आप जाकर फ्री वीकली टेस्ट दे सकते हैं। सुबह छह बजे ये टेस्ट आपके लाइव होंगे। संडे को सुबह छह बजे आप फ्री टेस्ट दे सकते हैं। फ्री टेस्ट।